तो वाट्स आफ एवलीबन फिट से एक नया वीडियो में आप लोगो स्वागत है आज का वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट है जैसे मैं लास्ट एड एक पिक्निक किया था इस साल थोड़ा सा पिक्निक डिफरेंट है यह पिक्निक बोल सकतो मुझे इंविटेशन के तौर प बताओंगा, कितना करें रेट है, फिกनिक का सब चीज मी अब लोगो बताओं गा, तो चलो, आप लोग देख लोग किस साधन से आप लोग जा रहे denote, कि मैं घर से आगया, करीबन 10 किलो मेटेर बाइल, यहां से हम लोगा स्टाइब हुआए, बोट शेट है अभी सब कोई आ क्या प्राइज ले रहा है सब कुछ चीज मैं आप लोगो बता दूँगा ये घाट को बोलता है उत्तर पड़ा खेया घाट जो इंवाइट किया है मुझे पहले भी उनका दुकार में जाकर मैं वीडियो बनाया हूँ तब भी मैं आप लोगो मिलवा दूँगा जो और्गनाइस कर रहा है उनसे भी मिला दूँगा आप लोग अगर जाओगे तो उनसे आप लोग कॉंटेक्ट कर सकते हो अगर आप लो यह टूरन ट्रबल से मेरो को इनवाइट किया था तो यह आया सेटीस का जोबी टिकिट वेगरा है सब कुछ बुक करते हैं तो यह दादा है दादा आपका नाम बताएए पहले मेरा नाम अरिना मित्रा है अच्छा आप बेसिकली किस चीज का आप यह करते हैं थोड़ा सब सब्सक्राइब करें का एच्छा फ्लाइट और ऑर ट्रेंट का टिकिट वूपिंग से एलेकर होटल बूकिंग से मेरा कौन सा कौन सा बेस आ अलौ बर ऑूर अलौ अबर इंडिया वह तो इस प्लेसे हो फेमस यह आ अबब लोकेशन था वह सारे होटेल बगरा है यह यह होता है यह ग्रूप तूर्ड जो दोस्तों के साथ में जा रहा है यह ऐसा पिक्निक टाइप हो और कोर्परेट टूर्ड भी हम लेख चानल भी आए तक कोई ऑफिस के जो स्टाफ मेंबर है पिक्निक जाना चाते हैं आच या कहीं घ्रूप तूर के लिए जाना जाते हैं आज बेसिकली आप लोग ग्रूप टूर करवा रहे हैं वांडे पिक्निक करा रहे हैं फैमिली भी हैं उनके साथ क्या-क्या मेनु है वह तो मैं दिखाई दूँगा टूडली बोट के उपर में कुक होगा जड़ा वहां पर गाली का प्रोग्राम भी होगा वहां पर कुछी कॉंटेस्ट भी होगा अच्छा तो यह पूरा साथा गंटे का टूरा अच्छा यहीं से आप लोग और अपरेट क आप उनका नंबर थोड़ा सा देख लो यहां पर लोग स्किन सॉट लेके इनका तीन नंबर है और इमेल आइडिया अब लोग कोई भी भी आप लोग फोन करके यह कर सकते हो और कितना अगर के इस टूर का पैकेज है मैं सारा चीज बताऊंगा अभी तो नहीं बताऊंगा कितना करके क्या है नहीं है तोटल में बताऊंगा लाश्ट में पूरा फीडियो अब लोग देखो पूरा लाश्ट में अब लोग को बता दूंगा कितना करके क्या चीज आज कितना करके क्या ले रहा है नहीं ले रहा है पर हेड करके ठीक है अब लोग अगर ऑफिस से प्रस्टाइब कर दो तो चार जन बाकिये आने में वही सब चीज के लिए वेट कर रहे हैं तो भाई जो मुझे इन्वाइट किया है इन साब मिलों यह हो गया सोरिद्दा आप लोग जानते हो सिपेडवाइड में पहले बैठते थे अभी इनका नया स्वाप खोल लिए उनक जो नया स्वाप का जो उपेनिंग था उसमें मैं जा नहीं पाई लेकिन उसके बाद में गया था सोरिद्दा इन्वाइट करने के लिए बहुत थैंक्यू और एक तो इनका दुकान खुली है मैं उसमें जा नहीं पाया मैं बहुत जल्दी जाओंगा आपका दुकान का तो आप लोग जाके चेक आउट कर सकते हो आप लोग अगर उत्तर पड़ा बाली बेलूर से कहीं से भी देख रहे हो इनका दुकान का आप लोग ओडर कर सकते हो आप लोग को होम डेलिविडी मिल जाएगा क्या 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 आप लोग टोटल मतलब यह देते हो ना कितना कितना आज तो इनके साथ पुरा दिनी रहेंगे पुरा मुझे दिखाएंगे पुरा घुमाएंगे तो यही इन्वाइट के मुझे तो चलो बोर्ड में जब स्टार्ट होता है मैं आप लोगो दिखाता हूं तो देखो भाई अभी तक लॉंच होड़ा नहीं मतलब हम लोग यहां स से ही देना चालो हो गया क्योंकि दस बज गया इतसे ज्यादा लेट करोगे तो ब्रेकफर्स्ट का मजा नहीं रहेगा अब ब्रेकफर्स्ट में क्या क्या मेनू है नहीं है मैं साड़ा चीज में अब लोगो दिखाऊंगा अभी दो तीन जान बाकी है इसलिए यहां ही पे ब्रेकफर्स्ट दे दिया है तो देखते हैं मैं आप लोगो दिखाता हूँ क्या क्या ब्रेकफर्स्ट दे रहा है यहां पे और बहुत जन जा रहे है मालो 100 के असपास हम लोग यहां से जा रहे है यह उपर भी है यह फर्स्ट रोड भी है उपर में भी जा सकते हो और चीज अब लोगों बता दूंगा वीडियो में अब लोग देखते रहा हूं तो देखो भाई फाइनली हम लोग यहां से निखल चुके हैं अभी पूरा यहां पूरा पानी में लॉंच में ही रहना पड़ेगा सब कोई का ब्रेक्फस्ट हो चुका है हम लोग चारी जन पाच आप अधर का चेंज करने के लिए तो जैसे मैं बोला हम लोग हम लोग ऐखायेंगे यहां से बी गार्डेन के साइड में पुरा नजारा मिलेगा सेगेंड बीच का पूरा नजारा मिलेगा गलकात्ता का स्काइल आइन अभी अब लोगों बीडियो को हाना तो है गाना तो ह कुछ वहीं पर हो रा यहां पर सब राके रग रहे ंक पुरा रहे यहां पर इसका भी नजार हैं तो उसका भी नजारा आप लोगो दिखा द송 तो भश्चेट भाई डिराइव कर रहा है रहे हैं सिल कम यहां से बाल면 भीच नजारे अब लोगो दिखाते चलो थोड़ा सा — । 50 छन ना तो बहुत है अच्छा यह जो फेसिलिटी सरकार से स्टार्ट किया ना यह जो लॉंच वागरा रेंड देने के लिए पिकनिक के लिए इससे भी बड़ा आता है मैं दिखाऊंगा कहां पर मिलता है यह तो बड़ा है यह पकड़ो सौजन के आज पास में ठीक है इससे ज्याद यह तो बहुत लाइब मुजिक होता है बहुत अच्छा है यह वाला चीज चलो दिखा दिया यहां पे साइद लंच व्यागरा होगा जो भी और जो भी एक्टिविटी होगा सब मैं आप लोगो दिखाऊंगा यहां पे बहुत चन बैट और वह जैसे मैं बोला वह देखो बहुत अच्छा लग रहा है ऐसे मैं इधर तो इतना आता नहीं हूँ और ये मैं बता दू ये बाली ब्रीज से आप लोग सियालदा से कहीं से भी ट्रेन पकड़ते हो आप लोग अगर दिल्ली साइड मतलब ये डानकुनी साइड जाते हो तो ये ब्रीज के उपर से ही आप को जाना पड़ेगा मतलब सियालदा राजदानी जो जाता है दिली के लिए वो ये इसके उपर से ही जाता है मस्त व्यू मिलता है सामके टैम में जाता है मस्त व्यू मिलता है जो भी मनलब जामू का एक ट्रेन है जो कलकता स्टेशन से छोड़ता है वो भी इसके उपर से ज यहां पर बहुत कम जन है और सामने आ रहा है भाई बेलूर मट वह भी आप लोगो दिखाता हो भाई कितना अच्छा लग रहा है देखो वहां पर से ही अच्छा लगेगा देखने के लिए तो चलो यह हो गया बेलूर मट का नजारा दिखाने के लिए मैं उपर में आया भावन देख रहे हो यह हो गया प्रसाद का जो भावन है वह यह वाला यहां पर अभी जितना भी सरनातिय सबको यहां पर प्रसाद के लिए टुकन देखे प्रसाद यहां पर मिलता है और वो जो में कक है बेलूर मट का जो में मंदीर है रामकिशना प्रभांस का यह जो य यह वाला मेन है मेन बिलिंग यह वाला है हम लोग यहां पर बहुत आता है यार यह देखो आ गया बेल रूमाट बाई लॉंच छोड़ने के करीबन दस-पंदरा मिनिट बाद मुझे चाहे मिल चुका है यह जो स्पीड बोर्ट देख रहे हो यह पुलिस पेट्रलिंग बाद यह ट्रेन का सफर अब लोग जरूर करना पिंसप घाट से लेके बाग बजारत करना मजा जागा यह पूरा जितना भी रिवर साइट का विव आप लोगो मिलेगा बाई मस्त मस्त राई है यह वाला पांस रुपय का टिकेट लेगा आदा गंटा का राइड है बाई मस्त ंड़ा ओ बाई अब इकला हो अब ही घाला हो रहा है इतले थोड़ासा मैं चिल्ला चिल्ला बात कर रहा हूं और एक टो ट्रेन का वहां पे अब हैया बटा दूल यह चायाए यह आ फूंत मेरों सखतलों उपले के पो हम फूर्ण कंवा भाई यह सब गोल वह रहता है नोनेल कूर जो मोग बोलता है है मस लगता है और आलू की सब्सचा अलू तब और पूरी यह हो गया ब्रेक फस्ट करते हैं उसके बाद आप लोगों दिखाते हैं और क्या स्नाक्स वगरा कुछ मिलता है डाइरेक अगदम लंच में जो होगा मैं अब लोगों दिखाऊंगा नजारा तो मैं दिखाते रहूंगा आज पूरा इकदम तो बेक्फस्ट में एक नंबर खाता मस तुमज़ा आ गया बैफस्ट ऑभी जो न operates आप लोगों दिखाऊंगा बाई मस नजारा तो तो यह देखो अ हवड़ा प्रीचके नीचे से जा रहे है भाई हम लोग बाली वीच से स्टार्ट किये थे उत्तरपड़ा से हवड़ा आगया है एक गंटा में हम लोग हवड़ा आ गया है ठीक है यहां से आप लोग वो वो हो गया भूतनाद जैब वावा भूत जागरत है कलकत्ता से जो है बहुत अत्मी जाता है भूतनत में और ये पास में ही है निम्तला ससान्द और हम लोगा घर उसाइड में एक दम ये देखो भाई नीचे से जा रहे है भाई वो कभी आब लोग देखे हो नीचे अब लोगाद कोई देखे हो तो मुझे कॉमेंट करके बताना भाई भाई नीचे में कोई सपोर्ट नहीं है भाई इधर भी ना इधर भी ये देखो ये देखो भाई यहां से व्यू चेक करो भाई अब लोगों मैं नीचे दिखा है भाई मस्त लग रहा है और यह हो गया मिलेलियम पार्क यह वाला सामने वाला हो गया मिलेलियम पार्क और यह वाला हो गया हावडा रेलवे स्टेशन आप लोग देखो यह हो गया old complex वो हो गया new complex यहां पर हावडा का जेटी घाड जो भी है हावडा का जेटी घाड यह वाला यही चो चाता था मैं यह इस type का कुछ तूर बगएरा होगा मुझे मिल गया मैं आप लोगो दिखा दिया यही मैं चाता था इतना दिन से मैं चाता था यही सब चीज 42 यहां से तो भाई व्यू मस लग रहा यार क्या बताओं आप लोगों इतना अच्छा व्यू लग रहा यार और यह वाला हो गया बंदे भारत जो मैं वीडियो बनाया था गया आपका रेलवे म्यूजियम और यह वाला हो गया जैसे नॉर्मल लॉंच वगेरा जो स्टीमर व मिलिलियम पार घाट हो गया बाबू घाट हो गया बहुत सारा घाट है यहां पर जा सकते हो और यहां से आप लोग सोबा बजार भी जा सकते हो और एक मैं इन्फोरमेशन दे देता हूँ आप लोगों यहां से आप लोग हावडा आते हो आप लोग पता नहीं है आप लोग यह आप लोग एक्सेस कर सकते हो आप लोग अगर नए कलकत्ते में आये हो तो यह मैं आप लोगो बता दिया थोड़ा सच्छे तरीके से सुन लेना मैं क्या बोला आप लोगो तो अभी मैं आ चुका हूँ पाइलेट केविन में दादा यह लॉंच का कैपासिटी कितना है कित कितना लेगा नहीं लेगा मैं आप लोगो वीडियो में बताते जाओंगा आप लोग करी वीडियो टूटा फॉलोग और यह वाला भी एक तो बोड निकल गया भाई अभी कलकत्ता में बहुत सारा बोड आ गया है मतलब बहुत डिबलप जा रहा है यह पुरा लगशरी टा वहाँ पर होता है गंगार्ती और यह वाला हो गया इडेन गाडेन्स और यहां मैं जो बता रहा था यहां से आप लोग को यह जितना भी फ्लोटेल होटेल हो गया मैं रिटन जब आएगा तब मैं आप लोगो दिखाऊंगा वो फ्लोटेल होटेल के सामने से जितना भी सब यहां से मिलेगा आप लोगों यहां पर उन लोग का ओफिस है जो यह बोट का जो अथरिटी का मेन ओफिस है सब वहां पर है मैं दिखाऊंगा अब लोगों एक दिन आऊंगा तो मैं पॉप पर दिखाऊंगा ये जो घाट आ रहा है ये वाला हो गया प्रिंसप घाट इसके नीचे से मस्त व्यू मिलता है जिनका कम कपासिटी है वो ये भी करवा सकते हो ये इसमें भी पिक्निक होता है गेंगेज बोल के एक लांच है अब लोग देख लो ये कम कपासिटी है थर्ड फ्लोर मतलब उपर मेडिल नीचे ये तिन टाइप का कपासिटी है ये चोटा टाइप का है और ये वाला हो गया पिंसप घाट यहां पर आब लोगो जो बोट है चोटा चोटा जो बोट है ये वाला राइड लोग को मिलेगा यहां पर वो यहां से मिलता है वो सब बैठा हुआ है देखो वहां पर वहां से मिलता है तीन सो चार सो रुप Unity में आओगे तो दोसो ठाई सो तीन सो रुपए में मिल जाता है आज जैसे संडे पान सो छे सो सु 15 मिनिट का मतलब गोंता हिए थोड़ा साइड में गोमाता है घोमा खे यह एक बाट ट्री कर सकतो तो बहुत मस्त लगेगा भाई मैं ऐसा नहीं कि बोलूंगा नहीं करने कर रहा है एक बाट के लिए ठीक है वन टाइम एक्सपेंस के लिए ठीक है लेकिन कपल वागरा तो बहुत जाता है इसमें यह आप लोग चेक करो सेगेंड होगली बीच इसमें सिर्फ दो पिलर है यह वाला पिलर बेस केम बगरा है सब इसके पीछे में है और यह वाला हो गया कलकात्ता पोर्ट यहां से अब लोग जितना भी सब देख रहे हो सब खिदिर पूर्ट जिसको बोलता है सब यह कोलकात्ता पोर oh अला भी यंग्स्टर है और जितना भी हैजट परसन सब एक साथ आ गया है भायांकर मस्ती चले भायांकर डांस चले भाई भायांकर और बहुली तो यह वाला देखो पूक इतना जल्दी हो रहां ला ना वहाई इतना अच्छा मैनेजमेंट मैं क्या बोलु आप लोगो यह देखो मतन पुरा रेडी है यह लोगो दिखा दिया मेनू, मतन पूरा रेडी है मतलब मतन करना चालू किया था भाई अभी टाइम दो कितना बज़ रहा है साड़े बाड़ा बज़े मतन रेडी और भी बहुत सारा मेनू है क्या मेनू है मैं एक तब लंच में दिखा हूँ आप लोगो अभी तो फुरा इंजारमेंट चल दा है यहां पुरा डांस करे रहा पूरा आप लोगो देख लिए हो मैं तुसरा मुजिक चेंज कर दिया लेकिन भाई को जो गाना यहां पज़ा है ना मैं तुम्हां पुरा पुरा कॉपी राइट आ जाएगा तो इसले मैं गाना चेंज कर दिया जो भी तांस बादाना मैं आप लोग देख लिए हो कैसा लगा है आप लोग कॉमेंट करके मुझे जरूर बतारा आप लोग तो अभी यहां हम लोग आ चुके हैं तो जो सक्राइल पुलिश चैसा नहीं सब्सक्राइल के आस पास में हम आ चुके हैं यहां सब्सक्राइब लोग बैक करेंगे पुड़ा एक्टम सेगें पीजो के फिर जहां पे उदर गये ते उदर गये मतलब दो अड़ाई घटा में आप लोग इस्ता आइस्ता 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 आप लोग जाएंगे और यह वाला जगा हो गये आपका सब्सक्राइब लाइन उस पार में है सब्सक्राइब कोई डांस कर रहा था ऐसा कोई परसन ने की डांस नहीं किया बहुत मुझ मस्ती किया यहां बहुत अच्छा लग रहा है इस टाइप का अगर कोई पिगनिक और अर्गनाईजर अब लोग देख रहे हो मुझे कौन सा कौन सा यह वाला यहां सबелा बालु जो है यहां पे तो चलो हभी पूरा लांज्ट टाइम है यहां पे सब जितना भी सिटिंग है ऊपर में फकोई कबड़ा ते किए यहां यहां हो गया इंवाला होगया और यहां मतरका हम ज्याता ब्लेट में चारपीस करके मतन मैं देख रहा हूं तीन पीस करके मतन पगड़े हैं ये भर सदू है यो मांगे गहा उसको देखे चल네요 देखे तो मतन स가 ब्वहत हú अच्छा हुआ है सो आधinking तो शाक मतन सी अच्छा हुआ है यह देखो, ओ, यह देखो, मेरा मुँमें पानी आ रहा है बाई, चलो, बैठते हैं पुरा है दम, जब प्लेट में आता है मेरा तब मैं अब लोगों दिखाऊंगा, और है फिस प्राइब मेरा में आज, तो वह भी चीज में अब लोगों दिखाऊंगा, यह जो system है, बुफ प्लेट उठाके लेके जा रहा है, बात के तब, और जो मटन नहीं खाते हैं उनके लिए chicken है, जो chicken मटन नहीं खाते हैं उसके लिए मचली है, जो मचली नहीं खाते हैं उनके लिए पनीर है, यह चीज आप लोग फ्रसा थ्यान लगना, ठीक है, आप लोग अगर जब कि मैं यहीं कुल देना, कि मैं भेजूँ मैं एक दम टोटलई भेजू तो उसी साबसे आपके लिए अलग से पिपर्ड हो जाएगा, यह दो.. यह मैं देख रहा हूं कि जो जितना मटन चार है एक पीस दो पीस तीन पीस दे रहा है राइस जितना अनलिमिटेड चाहिए दे रहा है कोई दिक्कत नहीं है लोग वास फूट का पस ही बहुत जादा है मुझे लग रहा है देखके और जो खाने का खिलाने का जो मन है न उन यह दो मदलब इसका जितना पीस रिक्वार्मेंट रेक्मिइंट है उतंतना पीस दे रहा है ठीक बोले इस प्राइफ कर एक पीस दो पीस सब देख कर दो ऐने यह चीज में देख रहा हूं मैं टेस्ट करके आप लोग को एक एक करके बताता हूं यह देखो भाई फिस्ट्राइब मतलब गरम-गरम खाना है भाई बहुत यह अच्छा लग रहा भाई खाने में फिस्ट्राइब यहाँ पर मन पसंदीदा खाना पी गार्डेन का नजारा सेकेंड बीच का नजारा और क्या ही चाहिए भाई मैं तो बोलूँगा साल में एक बाद इस्ट्राइब का ट्रिप चरूर करना चाहिए आप लोग करो बहुत ही आनद बिलेगा तो हार्ट टाइम तो काम यह वो यह सब रहता है मैं बोलूँगा साल में एक ट्रिप तो ऐसा फैमिली के साथ में श्टार्टर तो करता हो गया फीस फ्राइब ही मैं चिकेन के साथ पुलाव ट्राइब कर रहा हूं इसा लग रहा है मैं आप लोगों बता देता हूं अब लोग ज्यादा ना ओएल है ना न कुछ एक तम सिंपल जैसे घर में खाना होता है वैसा ही मैं मतन में ट्राइगा थोड़ा सा मुझे क्यों लग रहा है थोड़ा सा हाड़ है लेकिन यह जो क्रेवी बना है ना मटन का भाई एक नंबर बना है थोड़ा सा क्रेवी लेक ट्राइग करता हूं अलू ले लेता हूं मतन साथ में अब आप आप अगर तो आप नच बना है वाई मतन का पीस भी मुझे बहुत अच्छा मिला है थोड़ा सा थंड़ा हो गया लेकिन आप लोग देखो थोड़ा सा छी थोड़ा सा चीव करना पड़ा लेकिन ऐसे में मैं बूलाता थोड़ा सा हाड यह वाला पीश टो बहुत संत ही इस मतन का मतन का कौन सा पीस टाइट होगा कौन सा पीस नरम होगा यह बहुत टाफ है खाले तो उसके बाद देखते हैं बात करता है कि खाना मस्त अगोज फोटना अब यह वाला हो गया हम लोग का यवा वेस्ट बेंग वाल का, SBI का हेड ओफिस, और यह वाला बिल्डिंग मुझे पता नहीं है, आप लोग अगर कोई जानते हो तो मुझे बताना, यह वाला बिल्डिंग कौन सा बिल्डिंग है यह जो फुटबॉल लखा हुआ है, इडिन गार्डेंस में जब मैंच होता है, तब देखना आप लोग यह फुटबॉल दिखाए देता है यह जो जितना भी एरिया देख रहे हो, पूरा ओफिस एरिया है कोई भी हाँ, रेसिडेंट है, ऐसा नहीं कि मैं बोलना हूँ कि रेसिडेंट नहीं है मतलब वो एक बिल्लिंग में हो सकता है, एक परिवार, दो परिवार ऐसा करके और यह वाला जो देख रहे हो, यह फ्लोटे ले आप लोगों कैसा लगा? आपका थोड़ा सा एक्सप्रियेंस बताइए, आज जो आप ट्रीप किये, इसका एक्सप्रियेंस थोड़ा सा बताइए खाना कैसा लगा? खाना वेक्फरस्ट से लेके लंच सब आप बुलिए आपका कैसा लगा? आपका एक्सप्रियेंस कैसा है? एक बात बोली है मटन कैसा था अच्छा लगा है अभी देखो साम का पौने पांच हो रहा है तो अभी मिल चुक है हम लोग का कॉफी तो कॉफी पीएंगे उसके बाद यहां पे बहुत सारा क्विस्ट कॉंटेस्ट सिंगिंग कॉंटेस्ट बैक टू बैक चले जा रहा है भा जलो साम का ताइम भाई अभी बळबाट बंच सांक disag करें बढ़ा है वाचिनलेकिन तरहाब छलो पात तब लेते हैं एनसके बाद चलो मैं ले लिए अपना वाने दोपी और भी स्वास के साथ भाई चलो इसको टेस्ट करके मैं आप लोग को बताता है तो चलो भाई हम लोग जहां से सुबह उठे थे वहीं पर हम लोग आ चुके हैं अभी तो यहीं पर हम लोग का जर्णी एंड होता है और कितना करके क्या प्राइज है नहीं है मैं फुरा डीटे अभी यह तुझो नहीं बागा ली तो चलो टाटा तो यह भाईया है और के नाईजर सब ग्रूप में बहुत अच्छा लगा आपसे आपका जो हस्पिडेट्री है बहुत अच्छा लगा अच्छा लगा अमि यह बांगला बोले दिच्छी कुप सुन्दोल लागलो जाड मैं आप लोगो मेरा घर नहीं बताया अबलोगों सारा सोल वागडरा हो रहा था यहाँ पे बच्चा लोग खेल भाप बीछ बना देता हूं लंबा नेखी चूंगा वीडिएयो तो मैं रेट के बारे बहुत कम है लाउंच का ही जो स्टीमर है वो स्टीमर का भाड़ा बहुत है और एपवाक्स पकड़ लो 40,000 रुपया के 40-50,000 रुपया के आसपास में वह खाली स्टीमर का प्राइज है मतलब वह रेंट है 8 घंटा की 10 घंटा के लिए देते हैं लेकिन भाई हम लोग जो ग्रूप के साथ कहते हैं जो मेरे को और्गनाइजर जो मुझे इंवाइट किया तो मैं सिंपल बता थे तो भाई यह मेरे को इंविडिशन मिला है जो लास्ट इयर जिन लोगे साथ कहते हैं वो पिक्निक अभी थोड़ा सा पोस्पोन हो गया है तो ह वो होगा वो भी मैं लोगों दिखाऊंगा कहां पे हम लोग जाहें लेकिन यह लौन्च का था में लॉंच में कैसे पिक्णिक सेलीबएट होता है जानता था यह बहुत पहले से होता हुआ और लेकिन या मेरे मुचार मिला अभी तो मैं आप लोग धिका दिखा दिया तो आप लोग से टिकेट्ट करवा सकते हो चोटा-चोटा grade यह लोग नंबर में Brooks में दे दू आम लोग जाके चेक आउट कर सकते हो तो आ लाश्टीर का भी पिकनिक का वीडियो से दूगाровु यह हो यह मेरा first time experience है कि launch में पिगनिक किया हूँ यह मेरा बहुत अच्छा लगा मुझे और मैं अब लोगों को बता देता हूँ यह में मेरा बिडियो को लाइक शेयर और कॉमेंट कर दे लोगो सबस्क्शा कर देना तो चलो टाटा बाइबाइ पशासा वीडियो देंगे यह वाला वीडियो टाटा बाइबाइ